गुलाबी शहर जैपूर करोना के लिहास से राजस्तान का सबसे बड़ा एपी सेंटर रेड जोन में शामिल है करोना की जितने मरीज आए हैं 2500 से ज़्यादा अब तक संक्रमित मरीज सामने आ चुके हैं उसमें से 9500 से ज़्यादा अकेले जैपूर में आए हैं बाव जिर देखिये लोगों की गतादाद कितनी जादा सारी गाड्यों में निकल चुके हैं अला कि कई लोग जरूरी सेवाओं से जुड़े हैं लेकिन आदे से ज्यादा को शायद जरूरी नहीं था कि यह लोग बहार निकले लेकिन फिर भी अब इस तरह से बाहर निकल रहे हैं पुलीस वाले भी हैं एम्बूलेंस भी हैं यहाँ पर एसेसनियल सर्विस है सप्लाई अगर का करने वाला यह लोग भी हैं तो इस तरह से यह गाड़ियों की का इस तरह से लंभी गाड़ियों की लाइन लगी है या बताने के लिए काफिए की रेड का इलाका जो बना हुआ है काफी समवे दिन शील है तब इकेंद्र सरकार ने इसे रेड जोन में शामिल पिया सर मैं आपसे बातीत करता हूं सर एक छोटी सी जानकारी है गाड़ ये खुब ज़्यादा आने लग गई भैसा ये कोई प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी फिर ये प्रसानी कि स्तर का फैस लाइन का ये काना है लोग निकल रहे हैं सावधानी पूरख निकलना पड़ेगा इन लोगों को क्योंकि अब मामला और गंबिर होता जा रहा है जिस तरह से कम्यूनिटी संक्रमन की अंदेशा है उस तरह से तो ऐसे में ये जलगाता है जिस तरह से मामले इस तरह से लोग घरों से बाहर निकलने लगें शायद ये रेड जोन के रियास से कतई सही नहीं कहा जा सकेगा सरकार ने आपको छूट दी ये ताकि आप अपनी जरूरत की सभी काम को पूरा कर सके आपको परहशाने नहों ल बन चुके जैपूर के लिहास से बिलकुल भी सही नहीं होगा कैमराबन दिनेश कुमाउत के साथ स्रीवतसन जैपूर न्यूश 24